Hello friends, welcome back. I am Professor Gauri Nathe and you are watching Speak English with Inspire Academy. अब तक हमने देखा कि जो वर्ब्स है तो इंग्लिश लैंग्वेज में उसका इम्पोर्टेंट क्या है। तो देखिए ये जो वर्ब्स है तो verb का इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है because without verb we can't speak English. Okay, तो इंग्लिश बोलने के लिए वर्ब्स आने ही चाहिए। तो ये जो वर्ब्स है वो सिखाने से नहीं आते, सिखाने से खाली हमें पता चलता है कि verb क्या है, उसका सेकंड फॉर्म कौन सा है, थर्ड फॉर्म कौन सा है, बट ये लर्न ही करने पड़ते हैं। ओके, तो इंग्लिश बोलने के लिए आपको जो वर्ब्स है वो लर्न करने पड़ेंगे। तो there are lots of verbs in English language. English language में बहुत सारे वर्ब्स हैं, तो ये जो है कि इतना ज़्यादा लेना पॉसिबल नहीं है। तो जो सिलेक्टेड वर्ब्स है which is very important to speaking, तो बोलने के लिए जो इम्पोर्टेंस है वो वर्ब्स मैं आज लेने वाली हूँ। तो देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वर्ब्स। तो यहाँ पे मैंने वर्ब्स के चारों के चारों फॉर्म्स यहाँ पे नोट डाउन किए हैं। तो यहाँ पे है V one, V two, V three, V four और वी आई एन जी। ओके, तो ये वर्ब्स के चारों फॉर्म यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ सिलेक्टेड वर्ब्स मैंने आज चूज़ किए हैं कि जो हमें डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। तो खाली हमें यहाँ पे उसका मीनिंग पता करना है कि कौन से verb का कौन कौन सा मीनिंग है। जनरली हमें verb का फर्स्ट फॉर्म का मीनिंग पता होता है, but what about second and third, तो उसका मीनिंग भी आपको पता होना चाहिए। जब भी हम सेंटेंस बनाते हैं तो उसमें क्या-क्या चेंजेस आते हैं, तो वो हम आज देखने वाले हैं। So let's start our video. तो verb का जो फर्स्ट फॉर्म यहाँ पे मैंने लिया है राइट। तो राइट मीन्स लिखना। ओके, तो यहाँ पे राइट मीन्स लिखना, उसका जो सेकंड फॉर्म है V two means second form of the verb. तो यहाँ पे राइट का सेकंड फॉर्म हुआ रोट। यहाँ पे डब्ल्यू साइलेंट है, इसका प्रोनाउंसिएशन आता है रोट। रोट मीन्स लिखा। रिटर्न, रिटर्न मीन्स लिख चुका है और राइटिंग मीन्स लिख रहा है।
तो यहाँ पे हम सेंटेंस में इसको कैसे यूज कर सकते हैं वो देखते हैं। चलिए इसका सेंटेंस बना लेते हैं। मैं खत लिखता हूँ, यहाँ पे आएगा आई राइट अ लेटर। तो यहाँ पे सेंटेंस का फर्स्ट फॉर्म यूज हुआ कि मैं खत लिखता हूँ, तो इट्स एवरीडे एक्शन। तो मैंने पहले भी बताया था कि एवरीडे एक्शन के लिए हमें verb का पहला फॉर्म यूज करना है, तो आई राइट अ लेटर। तो सेकंड फॉर्म में देखिए सेंटेंस कैसे होगा, मैंने खत लिखा, मतलब ये जो खत लिखने की एक्शन है वो हो गई है, पास्ट में हुई है। तो मैंने खत लिखा, आई रोट अ लेटर। मैं खत लिख चुकी हूँ, तो यहाँ पे खत लिखने की जो एक्शन है वो कंप्लीट है, तो यहाँ पे आएगा I have written a letter. यहाँ पे हैव का यूज क्या हुआ, because have is a helping verb for perfect tense, तो I have written a letter and मैं खत लिख रही हूँ, I am writing a letter. तो यहाँ पे एक्शन प्रेजेंट में है, मतलब हर रोज होती है। यहाँ पे एक्शन हुई है, यहाँ पे एक्शन पूरी हो चुकी है और यहाँ पे एक्शन क्या हो रही है, खत लिखने की चल रही है। तो सेंटेंस देखिए, मैं खत लिखती हूँ, आई राइट अ लेटर। मैंने खत लिखा, आई रोट अ लेटर। मैं खत लिख चुकी हूँ, I have written a letter. And मैं खत लिख रही हूँ, I am writing a letter. समझ में आया? तो चलिए अगला verb देख लेते हैं, वो है प्ले। प्ले का मीनिंग हमें पता है कि प्ले मीन्स खेलना, तो यहाँ पे प्ले का मीनिंग आया खेलना। Second form of play is played. यहाँ पे ईडी फॉर्म आया है, यहाँ पे प्लेड। प्ले का सेकंड फॉर्म क्या है? प्लेड। प्लेड मीन्स खेला। Third form is also played, मतलब यहाँ पे सेकंड और थर्ड फॉर्म सेम है। प्लेड मीन्स खेल चुका है और यहाँ पे प्लेइंग मतलब खेल रहा है।
चलिए सेंटेंस बना लेते हैं इसका। सचिन क्रिकेट खेलता है, मतलब यहाँ पे मीनिंग खेलना है, तो सेंटेंस में ऐसा नहीं यूज होगा। यहाँ पे सेंटेंस क्या आएगा? सचिन क्रिकेट खेलता है, तो यहाँ पे आएगा Sachin plays cricket. Then Sachin cricket खेला, Sachin played cricket. Sachin cricket खेल चुका है, सचिन हैज प्लेड क्रिकेट। यहाँ पे आई था तो I have written लिया। यहाँ पे सचिन सिंगल पर्सन है तो हैज यूज हुआ, सचिन हैज प्लेड क्रिकेट और सचिन क्रिकेट खेल रहा है, Sachin is playing cricket. Next example, sing. Sing means गाना। Second form is sang. Sang means गाया। संग मीन्स गा चुका है। सिंगिंग मीन्स गा रहा है, गा रही है। तो वो गाना गाता है, he sing, he sings a song. उसने गाना गाया, ही संग अ सॉन्ग। वो गाना गा चुका है, he has sung a song. और वो गाना गा रहा है, he is singing a song. Then next, go means जाना, वेंट मीन्स गया, गॉन मीन्स गया, जा चुका है, और गोइंग मीन्स जा रहा है। तो यहाँ पे सेंटेंस देख लेते हैं। राज स्कूल जाता है, Raj goes to school. Raj school गया, Raj went to school. Raj school जा चुका है, Raj has gone to school and Raj school जा रहा है, Raj is going to school. Then next, come, came, come and coming. Okay, तो कम का मतलब है आना। Then यहाँ पे केम मतलब आया, अगेन कम मतलब आ चुका है, Then coming means आ रहा है। तो यहाँ पे वो लंदन से आते हैं, they come, they come from London. वो लंदन से आए हैं, they came from London. वो लंदन से आ चुके हैं, they have come from London. And वो लंदन से आ रहे हैं, they are coming from London. Let's see some more examples. अगला verb है ड्राइव। ड्राइव मीन्स गाड़ी चलाना। यहाँ पे आया गाड़ी चलाना। Draw, second form is draw. Draw means गाड़ी चलाई। ड्रिवन मीन्स गाड़ी चला चुका है। और ड्राइविंग मीन्स गाड़ी चला रहा है। गाड़ी चलाता है, गाड़ी चलाई, गाड़ी चला चुका है और गाड़ी चला रहा है, चला रही है। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल थोड़ा सा अलग लेंगे, सब्जेक्ट थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। हम गाड़ी चलाते हैं तो यहाँ पे आएगा we drive a car. हमने गाड़ी चलाई, we draw a car. हम गाड़ी चला चुके हैं, we have driven a car. यहाँ पे वी आया तो यहाँ पे हैव आएगा, मतलब जो प्लूरल नाउन है उसके बाद हैव आता है। सिंगुलर नाउन के लिए हैज ये हेल्पिंग verb यहाँ पे यूज होता है। तो हम गाड़ी चला चुके हैं क्या आएगा, we have driven a car. हम गाड़ी चला रहे हैं तो we are driving a car. Then next is buy. Buy means खरीदना। Second form of it bought. Bought means खरीदा। Then third form is also same, bought. Bought means खरीद चुका है और बाइंग मीन्स खरीद रहा है, खरीद रही है।
तो चलिए सेंटेंस बना लेते हैं इसका। नेहा नया ड्रेस खरीदती है। इंग्लिश में आएगा Neha buys a new dress. Neha ने नया ड्रेस खरीदा। Neha bought a new dress. Neha नया ड्रेस खरीद चुकी है। Neha has bought a new dress. और नेहा नया ड्रेस खरीद रही है तो Neha is buying a new dress. Then next is call. Call means बुलाना। The second form of it called. Called means बुलाया। Then again third form and second form is same. Called and called means बुला चुका है एंड कॉलिंग मीन्स बुला रहा है। तो यहाँ पे सेंटेंस बना लेते हैं। राज अपने दोस्तों को घर बुलाता है तो Raj calls his friends at home. Then Raj ने उसके दोस्तों को घर पे बुलाया। Raj called his friend at home. Raj ने उस राज उसके दोस्तों को घर पे बुला चुका है तो Raj has called his friend at home. Then Raj उसके दोस्तों को घर पे बुला रहा है तो यहाँ पे आएगा Raj is calling to his friend at home. Okay, next is forget. Forget means भूलना। The second form of it forgot. Forgot means भूला। Then third form is forgotten. Forgotten means भूल चुका है एंड फॉरगेटिंग मीन्स भूल रहा है। Let's see example. वो मोबाइल भूलता है। He forgets his mobile. वो अपना मोबाइल भूला। He forgot his mobile. वो अपना मोबाइल भूल चुका है। He has forgotten his mobile. और वो अपना मोबाइल भूल रहा है। He is forgetting his mobile. Then next verb is teach. Teach, teach means पढ़ाना।
Then taught, teach का सेकंड फॉर्म क्या है? टॉट। टॉट मीन्स पढ़ाया। Then third form is also same, पढ़ पढ़ पढ़ा चुका है। Then teaching means पढ़ा रहा है, पढ़ा रही है। ओके, तो यहाँ पे हम सेंटेंस बना लेते हैं। मैं अंग्रेजी पढ़ाती हूँ, I teach English. मैंने अंग्रेजी पढ़ाया, I taught English. मैं अंग्रेजी पढ़ा चुकी हूँ, I have taught English. मैं अंग्रेजी पढ़ा रही हूँ, I am teaching English. तो देखिए दोस्तों, ये जो वर्ब्स है इसका मैंने फर्स्ट फॉर्म का मीनिंग बताया, सेकंड, थर्ड, फोर्थ फॉर्म का, मतलब चारों जो फॉर्म्स है उसका आज हमने मीनिंग देखा। तो जो अगले वीडियो में मैं आपको बहुत सारे जो वर्ब्स है कि जो इंग्लिश बोलने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वो verb मैं आगे के लेक्चर में लेने वाली हूँ। Thank you so much.